बोल्ये ब्रंदावन बिहारिलाल कीजे बोल्ये मोर्म कुटबन सिवाले कीजे बोल्ये द्वार का धिश महराज कीजे बोल्ये सामरे सरकार कीजे जे जे श्री रादे जे श्री रादे बोल्ये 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 भावना की जोत को जला के देखिये और बोलती है मूर्दी बुला के देखिये इन पंतियों में जो सच्चाई छुपी है के भग और भगवान का रिष्टा क्या होता है भगवान भाव के भूके होते हैं जैसे श्रीराम जी ने शबरी के जूठे बेर खाये किस तरह भगवान श्री कृष्ण ने विदुर के घर साग और रोटी खाए किस तरह श्री कृष्ण ने अपने बाल सखा सुदामा के कच्चे चावन खाए भग और भगवान के इसी तरह के इस पावन रिष्टे को बताने के लिए जो मैं बजन सुनाने जा रहा हूँ वह किसी कभी की कलपना नहीं बलकि सच्छी घटना है जिसमें एक ऐसी भगवान श्री किष्ण की दिवानी महिला जो बच्छपन से व्रंदावंधाम जाती थी समय अपनी रफ्तार से चलता गया वो बड़ी हो गई और उसका विवाह भी हो गई लेकिन ब्रंदावंधाम जाना नहीं छोड़ा थोड़े समय बार प्रभू की असीम प्रिपा से बाल गो पाल हो गई मगर फिर भी ब्रंदावंधाम जाना नहीं छोड़ा समय बीटता गया बच्चों की भी शादी हो गई मगर ब्रिंदा बंधाम जाना नहीं छोड़ा नाती पोते हो गई फिर भी ब्रिंदा बंधाम जाना नहीं छोड़ा परंटू कहा जाता है कि बुडापा एक ऐसा कड़वा सच है जिसे हर इंसान को सीकार करना पड़ता है उस महिला ने जब ये देखा कि उसका शरीर अब साथ नहीं देता तो अंतिम बाद ब्रंदाबंधाम गई और वहां से अश्च धातू की कनहिया जी की मोर्ती ले आया और बड़े लार प्यार से उसकी सेवा दरने लई आये उस महिला की जिन्दगी में ऐसी कौं सी घटना हुई वह इस भजन की द्वारा आप तक पहुँचाने का प्यास कर रहा हूँ क्या बगत के वश में है भगवान बगत के वश में है भगवान बगत बिना ये कुछ भी नहीं है बगत है इनकी जान बगत के वश में है भगवान बगत के वश में है भगवान बगत की वश में है भगवान बगत मुरली वाले की रोज ब्रंदा बने डोले कृष्ण को लल्ला समझे कृष्ण को लल्ला बोले कृष्ण को लल्ला समझे कृष्ण को लल्ला बोले शाम के प्यार में बागल हुई वो शाम दिवानी अगर भजनों में लागे छोड़ दे गाना पानी प्यार करन वो लागी उससे अपने पुत्र समान बगत के वश में है भगवान बगत के वश में है भगवान वो अपने कृष्ण लला को गले सी लगा करे रखे हमेशा सजा करे रखे किलाड लडा करे रखे वो दिन में भाग के देखे रात में जाग के देखे कभी अपने कमरे से शाम को जांक के देखे अपनी जान से जादा रखती अपने लला का ध्यान भगत के वश में है भगवान भगत की वश में है भगवान वो लला लला पुकारे हाए क्या जुल्म हुआरे गुड़ा पा बिगड़ गया जी लाल मेरा कैसे गिरारे क्या हुआ और कैसे हुआ समय का चक्र चलता है और कुछ समय बाद जन्वास्टमी का दिन आता है और उसी दिन कुछ रद महिला का स्वास खराब होने के कर घटिया पर लेते लेते उसने अपनी बहु को आवास दो और कहा बेटी आज जन्मास्टमी का दिन है तुम जरा लला कुछ नान तो करा दो और जे जंदन का लेप लगा के सुम्दस से बस्त्र पहना के उसे पल्ले में बिठा दो बहुत जो बहुत जरूरी काम में व्यस्द थी कहा मा मैं अभी कुछ काम कर रहेगी मेरा काम खत्म होते ही मैं लला का काम कर दूँगी ये सुनकर उस महिला ने कहा कि मेरे घर पर हमेशा से पहला काम मेरे लला का ही होता आया है इसलिए सबसे पहले मेरे लला का ही काम होगा इसके बाद तुम कोई भी काम करती रहो मुझे कोई अक्राज नहीं है ये सुनकर बहु जो थोड़ा गुस्से में आ गई और जुन्जलाद कर उसने कनयज की मूर्टी उठानी चाहिए और जैसे ही लगला की मूर्टी उठाई और मूर्टी उसके हाथों से घिर पड़ी मूर्टी घिरते ही वो महिला बोली क्या